नमस्कार, Hindi highway में मैं आप सबों का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ। आज के वीडियो में मैं आपको प्रेमचंद के उपन्यास SEVASADAN के बारे में बताने जा रहा हूँ। प्रेमचंद का SEVASADAN एक ऐसा उपन्यास है जिसमें तत्कालीन सामाजिक बुराइयों के बारे में लिखा गया है। आखिर वे बुराइयां कौन सी थी? यहाँ पर मुख्य रूप से मैं दो बुराइयों की बात करना चाहूँगा। एक तो दहेज प्रथा और दूसरी वेश्यावृत्ति। इसके साथ साथ ही नारी की स्वतंत्रता का प्रश्न भी इससे जुड़ा हुआ है। इन्हीं सारी खूबियों के कारण प्रेमचंद की अनेक रचनाएं ऐसी हैं जिन्हें मैं बार बार पढ़ना चाहता हूँ, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि प्रेमचंद की ये रचनाएं कल्पना पर आधारित नहीं है, बल्कि जीवन के यथार्थ से जुड़ी हुई है, हमारे मर्म को छूती है और ऐसा प्रतीत होता है कि मानो ये मिट्टी की कोख से निकली हुई रचनाएं हैं। वैसे तो यह उपन्यास अपने आप में काफ़ी बड़ा है, फिर भी मैंने कोशिश की है कि कम से कम शब्दों में इस उपन्यास को आपके सामने रखूं और इसके बाद मैंने इसकी थोड़ी सी समीक्षा भी कर दी है ताकि आप ये समझ सकें कि आखिर इस उपन्यास का उद्देश्य क्या है, प्रेमचंद ने इसके माध्यम से क्या कहना चाहा है और इस उपन्यासिक कृति का महत्व क्या है। तो आइए इस वीडियो को देखें। SEVASADAN Premchand का प्रसिद्ध उपन्यास है जो वेश्यावृत्ति समस्या पर आधारित है। इसकी नायिका सुमन है जो दारोगा कृष्णचंद्र की पुत्री है। दारोगा कृष्णचंद्र ईमानदार दारोगा थे, लेकिन सुमन के विवाह का दहेज जुटाने के लिए वे पहली बार ही रिश्वत लेते पकड़े जाते हैं, क्योंकि वे इस कला में कुशल नहीं थे। अगर वे इस कला में कुशल होते तो सुमन के दहेज की पूरी तैयारी उन्होंने रिश्वत के पैसे से कर ली होती। रिश्वतखोरी के आरोप में मुकदमा चलता है और उन्हें पाँच साल की सज़ा हो जाती है। कृष्णचंद्र के जेल चले जाने के बाद उनकी पत्नी गंगाजली अपनी दोनों बेटी सुमन और शांता को लेकर अपने भाई उमानाथ के यहाँ चली जाती है।
दहेज के अभाव में सुमन का विवाह अधेड़ उम्र के एक व्यक्ति जिसका नाम गजाधर है, उससे कर दिया जाता है। गजाधर न तो सुमन के समान गुणवान है और न ही रूपवान। वह केवल पचहत्तर रुपये मासिक कमाने वाला एक साधारण सा नौकर है। सुमन के रूप पर गजाधर मुग्ध है, लेकिन बड़े घर की बेटी की एक दरिद्री वातावरण में भला कैसे निभ सकती थी। दोनों में अक्सर अनबन होती रहती थी। सुमन जहाँ रहती थी उसके घर के सामने भोली नामक वेश्या रहती थी। किसी के घर, समाज, मंदिर तथा विभिन्न उत्सवों पर भोली को बुलाया जाता था। वहाँ उसका सम्मान देखकर सुमन काफ़ी प्रभावित होती थी। सुमन सोचती थी कि एक ओर वह है जो रोज गजाधर के द्वारा तिरस्कृत तथा अपमानित होती है, वहीं दूसरी ओर भोली वेश्या होकर भी समाज में प्रतिष्ठा पाती है। उसके मन में एक सवाल बार बार आता था कि आखिर समाज में किसका अधिक महत्व है, पत्नी का या फिर एक वेश्या का। एक बार सुमन गजाधर के मित्र पद्म सिंह के यहाँ किसी उत्सव में गई। वहाँ से वह देर रात गए लौटी। गजाधर सुमन के चरित्र पर शक करके उसे घर से निकाल देता है। घर से निकाले जाने पर वह पद्म सिंह के घर चली जाती है, लेकिन थोड़े ही दिनों बाद उसे वह घर भी छोड़ना पड़ जाता है। अंत में कोई उपाय न पाकर सुमन भोली के यहाँ शरण लेती है। यहीं से सुमन का वेश्या जीवन शुरू होता है, लेकिन थोड़े ही समय के बाद उसका मन इस वेश्या जीवन से भी उब जाता है और वह भोली के घर को छोड़कर एक विधवा आश्रम में शरण लेती है, लेकिन वेश्या होने के कारण उसे वहाँ से भी निकाल दिया जाता है। अब उसने छोटी बहन शांता के घर में शरण ली। शांता के परिवार वाले भी सुमन को घृणा की दृष्टि से देखते थे। अंत में तंग आकर सुमन ने शांता का घर भी छोड़ दिया और स्वामी गजानंद की कुटिया में शरण लिया। दरअसल स्वामी गजानंद सुमन के पति गजाधर ही थे। अब दोनों ने मिलकर वेश्याओं के पुनरुद्धार के लिए SEVASADAN की स्थापना की। यही इस उपन्यास का अंत हो जाता है। अब हम SEVASADAN उपन्यास के उद्देश्य पर विचार करें। Premchand's ने जब यह उपन्यास लिखा था तो समाज सुधार का दौर था।
दहेज प्रथा और वेश्यावृत्ति उस समय की एक बड़ी सामाजिक समस्या थी। प्रेमचंद ने इस उपन्यास के माध्यम से इस सच्चाई पर प्रकाश डालने का काम किया कि आखिर कोई स्त्री क्यों वेश्या जीवन अपनाती है। एक बार वेश्या जीवन अपना लेने के बाद उसे छोड़ क्यों नहीं पाती है। इन सारी परिस्थितियों के लिए प्रेमचंद समाज को ही उत्तरदायी मानते हैं। कारण यह है कि समाज में एक पत्नी की अपेक्षा वेश्या का सम्मान अधिक है। एक नारी को जहां पग पग पर ठोकरें खानी पड़ती है, वहीं भोली जैसी वेश्या को चारों ओर से ऐश्वर्य और सम्मान ही मिलता है। ऐसी परिस्थिति में अगर कोई स्त्री वेश्यावृत्ति को अपना ले तो इसमें क्या आश्चर्य है। अब दूसरा प्रश्न जो SEVASADAN के बारे में उठता है वह यह है कि क्या ऐसे SEVASADAN की स्थापना से समाज से वेश्यावृत्ति का अंत हो सकता है? क्या SEVASADAN वेश्याओं को एक नया जीवन और सामाजिक प्रतिष्ठा दिला सकता है? प्रेमचंद ने SEVASADAN की स्थापना के माध्यम से वेश्या जीवन के अंत करने का समाधान तो दिया है, लेकिन यह व्यावहारिक बिल्कुल भी नहीं है। व्यावहारिक इसलिए नहीं है कि इतने SEVASADAN को बनाना ही कठिन है जिसमें सारी वेश्याओं को स्थान दिया जा सके। दूसरी बात यह है कि अगर ऐसे SEVASADAN की स्थापना कर भी ली जाए तो भी उनकी पहचान समाज से अलग होगी। फिर उनके जीवन यापन का कौन सा साधन होगा? ऐसे में कोई आश्चर्य की बात नहीं कि ये SEVASADAN ही अगर वेश्यालयों में बदल जाए। कुल मिलाकर प्रेमचंद का यह सुझाव केवल आदर्शवादी है, यथार्थ से उसका कोई लेना देना नहीं है। SEVASADAN को पढ़ने के बाद ऐसा आभास हो सकता है कि यह उपन्यास वेश्या जीवन पर है, लेकिन वास्तविकता ऐसी नहीं है। तब आखिर SEVASADAN की मुख्य समस्या क्या है? SEVASADAN की मुख्य समस्या भारतीय नारी की पराधीनता है। प्रेमचंद ने किसी तरह उन तमाम पुरानी सांस्कृतिक परंपराओं को तोड़ते हुए वर्तमान समाज में नारी की पराधीनता को अपने निष्ठुर और बीभत्स रूप में चित्रित किया है। इस पर सहसा विश्वास नहीं होता, क्योंकि यह उनके समय से आगे की सोच है। उन्होंने नकली आदर्शों की रामनामी चादर खींचकर पंडितों और मौलवियों, समाज के प्रतिष्ठित कहे जाने वाले सज्जनों और धनपतियों का वास्तविक रूप जनता के सामने प्रकट कर दिया।
कबीर के बाद किसी ने इतनी सच्चाई से, ऐसे मर्मभेदी व्यंग से हिंदू धर्म और इस्लाम दोनों धर्म के ढोंगियों और पाखंडियों का पर्दाफाश न किया था। प्रेमचंद ने विस्तार से दिखलाया है कि इस समाज व्यवस्था में संपत्ति के रक्षक सदाचार की आड़ में वेश्यावृत्ति को केवल प्रश्रय ही नहीं देते, वेश्याओं को जन्म भी देते हैं। प्रेमचंद ने सामाजिक संबंधों की छानबीन कितनी गहराई से की है, यह इसी से जाहिर होता है कि उन्होंने वेश्यावृत्ति की मूल प्रेरक शक्तियों को कटघरे में खड़ा कर दिया है, जहां से उपन्यासकार और पाठकों की नज़र बचाकर भाग जाना उनके लिए संभव नहीं है। अभी मैं आपको प्रेमचंद के उपन्यास SEVASADAN के बारे में बता रहा था। उपन्यास बड़ा है और इसे मैंने कम से कम शब्दों में समेटने का प्रयास किया है। मेरा यह प्रयास कितना सफल है यह तो आप ही बता सकते हैं। बस आज इतना ही। अगले वीडियो में मैं फिर आपसे मिलूँगा। धन्यवाद।